हरे कृष्णा। गर्मियों का सीज़न है तो कुछ नेचुरल और रिफ्रेशिंग सा जूस बनता ही है। तो आज हम अंगूर का यानी कि ग्रेप्स का जूस बनाएंगे। यहाँ पर हमने एक कप हरा अंगूर और आधा कप काला अंगूर लिया है। ये जूस हम सिर्फ डेढ़ कप हरा अंगूर या सिर्फ डेढ़ कप काला अंगूर से भी बना सकते हैं। अंगूर को अच्छे से धोकर हम इसे मिक्सी जार में डालेंगे। मैंने यहाँ पे दो बड़ी चम्मच शक्कर का इस्तेमाल किया है। शक्कर हम कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने जो यहाँ पे अंगूर लिया है वो काफ़ी मीठा वैरायटी का है, इसलिए मैंने यहाँ पे कम लिया है। अगर आपका अंगूर खट्टा हो तो थोड़ा ज़्यादा शक्कर डालिएगा। एक बड़ी चम्मच फ्रेश या फ्रोज़न पुदीने के पत्ते, दो चुटकी काला नमक। इस जूस में सफ़ेद नमक ना डालें, इसमें काला नमक ज़्यादा स्वाद देता है। अब हम बिना पानी डाले इसे अच्छे से पीस लेंगे। अच्छी तरह से पिस जाने के बाद हम इसमें बर्फ़ डालेंगे। अगर बर्फ़ नहीं डालना है तो हम उसके जगह पे एक चौथाई या तो आधा कप जितना पानी डालेंगे। पानी कम या ज़्यादा कर सकते हैं हमारे कंसिस्टेंस के हिसाब से, लेकिन ज़्यादा पानी ना डालें। बिना छाने मैं ये जूस को ऐसे ही सर्व कर रही हूँ क्योंकि मुझे ये जूस ऐसे ही अच्छा लगता है, एकदम नेचुरल तरीके से, कुछ वेस्टेज भी नहीं करना चाहती हूँ मैं। चाहे तो हम इसे स्ट्रेन करके यानी कि छान कर भी हम इस जूस को सर्व कर सकते हैं। तो हमारा जूस रेडी हो चुका है। Lord Krishna को एज अ भोगा ऑफर करने के लिए तुलसी के पत्ते रखेंगे। हरे कृष्णा।